हेलो दोस्तों, Techistant में आपका स्वागत है। आज का विषय है कि जो Calculator कभी-कभी हमारे Laptop पर या Desktop पर बार-बार ओपन होता जाता है, तो इसे हम ट्रबल शूट करने के लिए यानी कि ये प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे, उसके लिए आप स्टार्ट पर क्लिक करें, सेटिंग्स, उसके बाद ऐप्स पर क्लिक करें और ऐप्स एंड फीचर्स, सर्च में जाकर आप टाइप करें Calculator और यहाँ पर Calculator पर क्लिक कर कर एडवांस्ड ऑप्शंस ओपन करें। उसके बाद रीसेट पर क्लिक करें ताकि जो भी आपका डेटा होगा वो सारा रीसेट हो जाएगा, यानी जो अभी ऐप्स जो आप नीचे Calculator के ओपन नज़र आ रहे हैं वो सारे क्लोज हो जाएंगे। तो जैसे ये होगा ये राइट टिक आ जाएगा आपको। उसके बाद भी अगर आपको ये इशू फिर भी नज़र आ रहा है, जैसे कि आपको फिर Calculator ओपन हो रहा है, तो फिर वापस सेटिंग्स के पेज पर जाएं और टर्मिनेट पर क्लिक करें। इससे भी सारे एप्लीकेशन जो है Calculator के ओपन होते हैं बैकग्राउंड में वो भी क्लोज हो जाते हैं। फिर भी ना हो तो आप उसके लिए अनइंस्टॉल कर दें एप्लीकेशन को। तो जैसे ही अनइंस्टॉल करेंगे आपके कंप्यूटर से ये एप्लीकेशन निकल जाएगा, क्योंकि कभी ये एप्लीकेशन करप्ट हो जाता है यानी ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए आप सेटिंग्स के पेज को क्लोज़ करें और ये सर्च पर क्लिक करें और वहाँ जाकर स्टोर टाइप करें और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओपन करें। यहाँ के सर्च में आप Calculator टाइप करें और विंडोज़ Calculator पर क्लिक करें। इस पर इंस्टॉल क्लिक करें और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको पूछेगा कि लॉगिन करें आपके माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से। अगर आपके पास आईडी है तो लॉगिन करें या नहीं तो इसे क्लोज कर दीजिए और आपका एप्लीकेशन आपके कंप्यूटर पर इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे ही इंस्टॉल होगा एप्लीकेशन को लॉन्च करें और आपका Calculator ओपन हो जाएगा। तो यहाँ तक जो भी प्रॉब्लम था वो नहीं आएगा आपको। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आता है, जैसे कि आपके Laptop के कीबोर्ड पर की होता है जो कभी फंस जाता है तो उस वजह से बार बार ओपन होता है, तो उसके लिए आप एक एक्सटर्नल यूएसबी कीबोर्ड यूज़ करें जो आपके प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर देगा, चाहे वो Desktop हो या Laptop। तो उसके लिए मैंने गूगल क्रोम में आपके लिए थोड़े कीबोर्ड सर्च करें, जैसे कि फ्लिपकार्ट पर आप जाए और सीधे या कीबोर्ड्स आपको जो भी जो अच्छे लगे वो ख़रीदे, या फिर Amazon पर आप जाके ख़रीद सकते हैं। और जो लिंक्स है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे छोड़ रहा हूँ। हमें ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और क्लिक द बेल आइकन. वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।